Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and the your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because guys आज की वीडियो के अंदर हम आपको साइबेरियन हस्की डॉग ब्रीड के डाइट प्लान के बारे में या diet chart के बारे में बताएंगे। तो चलिए वीडियो को करते हैं हम स्टार्ट। तो गाइस सबसे पहले अब हम बात करते हैं पपीज़ की एज के बारे में। अगर आपका पपी 15 से 20 दिन का है तब आप अपने डॉग को क्या दें। बेसिकली गाइज अब उसकी पपी की एज है तो आपको क्या करना है, आपको अपने पपी को मदर के पास रखना है, यानी जो उनकी मदर है उसके पास ही रखना है। Because जिसे हम फर्स्ट मिल्क कहते हैं, यानी जिसे हम कोलेस्ट्रम कहते हैं, डॉग को पिलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Because उसी के अंदर कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, कुछ एंटीबॉडीज़ होती है या बॉडी की ग्रोथ के लिए असेंशियल ऐसे मिनरल्स होते हैं, न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा रिक्वायर्ड होते हैं डॉग की बॉडी के लिए। तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बट अगर गाइस कई बार क्या होता है कि डैम अवेलेबल नहीं होती, तब आप अपने डॉग को क्या दें। तो गाइस एस बिलैक नाम से एक प्रोडक्ट आता है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। एस बिलैक गाइस एक सेरेलैक है, आपको ये गाइस 5 से 6 बार पिलाना है, यानी दिन में आप 5 से 6 बार पिलाओगे। और गाइस आपको ये हाफ कप देना है वन टाइम में, यानी आपको हाफ कप ये मिला के लूक वार्म वाटर के अंदर मिला के अच्छे से मिक्स करके आप अपने डॉग को ये दे सकते हैं। साथ में गाइस आपको पप बूस्टर देना है। पप बूस्टर के अंदर गाइस बेसिकली जैसे ड्रूल्स कंपनी का आता है, मैं एक स्पेशल वीडियो भी पप बूस्टर के ऊपर मैंने बनाई हुई है, आप उसे भी देख सकते हैं। तो गाइस पप बूस्टर भी आपको 5 से 6 बार अपने पपी को पिलाना है। इसमें गाइस आपकी रेशियो क्या रहेगी, 60% आपको रखना है पाउडर फॉर्म और 40% आपको रखनी है ल्यूक वार्म वाटर, यानी दोनों को मिक्स करके आप अपने पपी को दोगे। तो गाइस इस स्टेज के अंदर because ये एक पपी की एज है, आपको कोई भी दूसरा फूड ऐड नहीं करना है, आपको सिर्फ सेरेलैक के ऊपर ध्यान देना है और साथ में जो मैंने पप बूस्टर बताया है आप अपने पपी को ये भी दे सकते हैं। और बेसिकली गाइज इसी के अंदर मैं एक बात आपको बता दूं कि अगर आप साइबेरियन हस्की लेने के लिए सोच रहे हो तब आप अपने कभी भी साइबेरियन हस्की को, अगर आपके पपी का जो वेट है कम है, यानी कई बार हम हेल्थ से भी रिकॉग्नाइज कर लेते हैं कि इसकी ग्रोथ कैसी होने वाली है, तो गाइज अगर आपका पपी है लाइक 1 मंथ का है तब आप बिल्कुल भी पपी को परचेज मत कीजिए। अगर आपका पपी की जो एज है वो 2 महीने तक हो जाती है या इससे ज़्यादा है तब आप अपने डॉग को परचेज़ करें, because guys starting के पीरियड में उसे अपनी मदर के पास रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उसे वो सराउंडिंग देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बेसिकली गाइज अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप के बारे में, यानी अगर आपके पपी की एज 35 दिन से 3 महीने की हो जाती है तब आप अपने डॉग को क्या दें। बेसिकली गाइस अब आपको स्टार्टर स्टार्ट कर देना है, लाइक रॉयल कैनियन स्टार्टर आता है, मैक्सी के नाम से भी आता है। स्मॉल पीसेस आपको देने हैं, यानी जो बॉइल्ड जो चिकन होता है आपको उसके स्मॉल पीसेस कर देने हैं, छोटे छोटे टुकड़े, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा। आप अपने डॉग को ये दे सकते हैं। तो गाइस बॉइल्ड होना चाहिए, रो बिल्कुल ही मत देना और गाइस एक्सेसिव अमाउंट में बिल्कुल ही नहीं देना, वरना लूज मोशन लग जाएंगे और गैस्ट्रोएंटराइटिस होने के चांसेस भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो गाइस जो आपको रॉयल कैनिन जो देना है, यानी जो स्टार्टर देना है, 200 से 250 ग्राम आप अपने डॉग को दे सकते हैं। वन टाइम में 200 से 250 ग्राम रखना है, तो आप दिन में कितनी बार देंगे, आप दिन में 3 बार अपने पपी को ये चीज़ें दे सकते हैं।
और इसके अंदर गाइस जैसा कि आपके जो पपी की एज है 35 दिन से तीन महीने की हो गई है, इसके अंदर आपको वन टीस्पून कैल्शियम की सिरप, वन टीस्पून आपको रखना है मल्टीविटामिन और साथ में फ़िश ऑयल, यानी फ़िश ऑयल भी आता है, आपको इस फूड के अंदर मिला के दे सकते हो, या कुछ कैप्सूल्स की फॉर्म में भी आता है, फ़िश ऑयल कैप्सूल्स आते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, आप वन दे सकते हो, यानी पर डे आप उसे एक अपने पपी को ये खिला सकते हो, बहुत ही ज़्यादा ये यूज़फुल होगा। साथ में ही गाइस आपको इसके अंदर सोयाबीन देना है, सोयाबीन आप रख सकते हो इस एज में, और साथ में आप पनीर दोगे, पनीर जिसे हम छेना कहते हैं, जैसे मैंने काफ़ी डॉग जो ब्रीड है पहले उसमें बताया था, आप दे सकते हो। इस छेना के अंदर गाइस क्या होता है, प्रोटीन कंटेंट बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होता है। और गाइस ऐसा नहीं है कि हमें उसे एकदम बहुत सारा दे देना है, हमें उसके छोटे छोटे पीसेस करके देने हैं, छेना बना के देना है। और गाइस साथ में ही आपको 20 परसेंट राइस, अब इसका मतलब क्या है, वन कप राइस आप अपने पपी को दे सकते हो। जो राइस का जो वाटर होता है आप अपने पपी को पिला सकते हो, पल्सेस दे सकते हो, यानी जो दाल होती है आप वो दे सकते हो। साथ में अगर हम वेजिटेबल्स की बात करें तो आप वेजिटेबल्स कोई भी दे सकते हो, लेकिन फ्रूट्स अगर आप दोगे तो आपको ग्रेप्स नहीं देने हैं बिल्कुल भी, बाकी कोई भी आप फ्रूट अपने पपी को दे सकते हो। वाटरमेलन मस्ट है, आप दे सकते हो। और गाइस इसके अंदर क्या करना है, आपको वाटर की एक असेंशियल मात्रा देनी है, यानी वाटर ज़रूर है, वाटर होना चाहिए आसपास उसके, बिकॉज बॉडी को रिक्वायर्ड होता है वाटर, चाहे वो कहीं भी किसी भी वेदर में रहे। तो गाइस बेसिकली वैसे भी ठंडे इलाके में रहते हैं, वाटर की कमी मात्रा चाहिए, बट गाइस मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा आप वाटर ज़रूर दें, पानी के बिना तो कुछ है ही नहीं। तो गाइस चलिए अब हम करते हैं नेक्स्ट हमारे स्टेप के बारे में, जिसमें से उससे बात करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपका पपी 35 से 3 महीने का है तब आपको एग देना है। अब एग कितना देना है, वन एग देना है और सिर्फ उसका वाइट पार्ट, यानी पूरे दिन में सिर्फ एक एग देना है। अब हम बात करते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप के बारे में। अगर आपके डॉग की एज तीन मंथ से छः मंथ की हो जाती है तब आप अपने डॉग को क्या दें। बेसिकली सिंपल आप स्टार्टर भी दे सकते हो इसके अंदर, या जो ग्रोइंग जो फील्ड होता है वो भी आप अपने डॉग को दे सकते हो। यानी dog food तो आपको देना ही देना है, लाइक रॉयल कैनिन का आता है जो जैसे कि मैंने आपको मैक्सी बताया, और भी बहुत सारे ब्रांड से आप दे सकते हो। और साथ में ही गाइस आपको इसके अंदर दो एग देने हैं और वन कप आप राइस कर सकते हो। पनीर, सोयाबीन सेम कंटिन्यू करना है आपको। चिकन देना है। अब गाइस चिकन के अंदर जैसा कि हम हमारा जो चिकन होता है ना, तो उसके जो पंजे होते हैं उसको आप बॉयल करके दो। देखिए गाइस चिकन तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है इस डॉग की ब्रीड के लिए, जर्मन शेफर्ड और साइबेरियन हस्की के लिए तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज बहुत ही ज़्यादा एग्रेसिव ये डॉग ब्रीड होती है। और अगर आप हट्टा खट्टा बनाना चाहते हो तो प्रोटीन तो आपको एक्सेस मात्रा में अपने डॉग को देना ही पड़ेगा। और साथ में ही गाइस डॉग के कुछ चिकन बिस्किट्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं, जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। आप अपने डॉग को ये बिस्किट्स भी दे सकते हो। वेजिटेबल में कोई भी वेजिटेबल दे सकते हो, सब चलेगी, सब खा लेगा, नो प्रॉब्लम।
और साथ में ही गाइस फ्रूट्स की बात करें तो सेम वही आप इसको इसके अंदर ग्रेप्स नहीं देना है, बाकी आप कोई भी फ्रूट दे सकते हो, मैंगो भी नहीं देना है। जो खट्टी चीज़ें होती हैं आप अपने इस साइबेरियन हस्की ब्रीड को मत दें इस एज के अंदर भी, और लाइक जो दूसरी एजेस भी हैं, यानी साइबेरियन हस्को हस्की के अंदर आपको ये चीज़ें अवॉइड करनी है। और इसके अंदर गाइज आपको टू टीस्पून कैल्शियम की सिरप, टू टीस्पून मल्टीविटामिन और साथ में ही आपको दो टैबलेट देनी है। फ़िश ऑयल टैबलेट्स आती हैं, जो फ़िश के जो ऑयल होते हैं उनकी टैबलेट्स बनी होती है, जैसे कि स्क्रीन पे भी आपको दिख रहा होगा। आपको अपने पपी को ये चीज़ें देनी है, पर डे आप अपने डॉग को ये दे सकते हैं। अच्छी ग्रोथ होगी गाइज, गारंटी नहीं लूँगा, लेकिन एक अच्छा वेल आपको गाइड करूँगा। अगर आप ट्राई करोगे तो बहुत ही एक अच्छा आपके डॉग की बोन स्ट्रॉन्ग होगी और साथ में ही गाइज आपका जो डॉग है अट्रैक्टिव दिखेगा और बहुत ही नोटी रहेगा, यानी चुस्त फुस्त रहेगा, बीमार बिल्कुल नहीं होगा अगर आप डाइट को वेल मेंटेन करते हो। तो गाइज अब हम बात करते हैं छः महीने से बारह महीने तक की एज के बारे में। सेम वही प्रोसीजर रहेगा, बस थोड़ा सा आपको क्वांटिटी बढ़ा बढ़ा देनी है, रॉयल कैनिन दे देना है, साथ में दो एग देने हैं आपको, सुबह शाम देना है कम्प्लीटली। कम्प्लीटली का मतलब ये है कि जो उसके अंदर जो वो दाल होती है ना, जिसे नॉर्मल बेसिक मैं लैंग्वेज बताऊँ, जो पीला पीला पदार्थ होता है, आपको वो भी देना है। बॉयल्ड आप चिकन दे सकते हो, जिसे हम जो ग्रेवी होती है आप वो भी दे सकते हो, लेकिन आपको एक्सेसिव मात्रा में मसाले बिल्कुल भी नहीं देने हैं। डॉग चिकन बिस्किट्स आते हैं, सोयाबीन दे सकते हो, पनीर दे सकते हो। साथ में ही गाइज आप इसके अंदर राइस भी ऐड कर सकते हो। राइस आप वन फुल कप भी दे सकते हो, वन कप जिसे हम बोल देते हैं, या पल्सेस का वाटर पिला सकते हो, कर्ड दे सकते हो, और साथ में गाइज काफ़ी ज़्यादा मात्रा में जो बिस्किट्स अवेलेबल होते हैं आप वो भी दे सकते हो। अब गाइज बेसिकली माइंड में एक क्वेश्चन आता है हमारे कि अगर ये ग्रोइंग स्टेज है तो हम अपने डॉग को कौन सी बोन दें, यानी कैल्शियम जो बोन आती है ना मार्केट में अवेलेबल होती है, तो हम कौन सी बोन दें। तो गाइस बोन आप कोई भी दे सकते हो, लेकिन आपको उसको अल्टरनेटिवली देना है, यानी अगर आज दी है कल का गैप रखना है, परसों दे देनी है। आप लगातार बिल्कुल ही नहीं दोगे, बिकॉज एक्सेसिव अमाउंट में हमें कैल्शियम भी नहीं देना है, ये भी साइड इफेक्ट कॉज करेगा। अगर हम कम दे रहे हैं तो वो भी साइड इफेक्ट कॉज करेगा। तो आपका ये भी डाउट आई थिंक क्लियर हो गया होगा। तो गाइस अब हम बात करते हैं अडल्ट के बारे में। अडल्ट यानी अब जो जिसकी जो उम्र है एक साल से ज़्यादा की है उसको आप क्या दें। बेसिकली गाइस डॉग फीड तो आपको पूरी लाइफ नहीं छोड़ना है, डॉग फीड देना ही देना है। साथ में ही आपको दो एग दो, इसके अंदर सेम प्रोसीजर रहेगा। साथ में ही आप वन कप राइस दे सकते हो, आप पल्सेस भी दे सकते हो, वेजिटेबल्स दे सकते हो, कोई भी फ्रूट्स भी दे सकते हो। फ्रूट्स के अंदर वही सारे फ्रूट्स दे सकते हो, सिर्फ ग्रेप्स को छोड़ के। आप काफ़ी ज़्यादा मात्रा में वाटर की अवेलेबिलिटी रखनी है इस ब्रीड के अंदर, बिकॉज बहुत ही एग्रेसिव होता है, बहुत ही एक्टिव ब्रीड है। और इसके अंदर गाइस आप पनीर दे सकते हो, पनीर के छोटे छोटे जो पीसेस होते हैं आप वो दे सकते हो, लेकिन आपको एक्सेसिव मात्रा में नहीं देना है। चिकन गाइस दिन में दो बार आप अपने डॉग को ये चिकन देना। अगर आप अपने डॉग को एक स्ट्रॉन्ग बोन, हैवी बोन का डॉग चाहते हो तब आपको अपने डॉग को चिकन की अवेलेबिलिटी करवानी ही है। और गाइस जो सूप होता है ना, चिकन सूप होता है, आप अपने डॉग को वो भी पिला सकते हो। जो चिकन के जो पंजे होते हैं आप अपने डॉग को ये भी दे सकते हो, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा। और इसके अंदर आपको थ्री टीस्पून रखना है कैल्शियम की सिरप, थ्री टीस्पून आपको मल्टीविटामिन और थ्री टैबलेट आपको फ़िश ऑयल की जो टैबलेट आती है मार्केट में आपको वो अपने डॉग को दे देनी है। तो बेसिकली गाइज ये जो एक जो मैंने आपको जो चार्ट बताया है ये एक बेसिक चार्ट है। कई जो डॉग होते हैं अडोप्ट कर लेते हैं इस चार्ट को और कई डॉग है अडोप्ट नहीं कर पाते। तो गाइस अगर आपका डॉग इस डाइट प्लान को अडोप्ट कर रहा है तब आपको इसी को कंटिन्यू रखना है। बट गाइस आपको ये ज़रूर चेक कर लेना है कि जितना भी वो खा रहा है उसके खाया पिया लग रहा है या नहीं लग रहा। अब आप इस चीज़ को कैसे चेक करोगे? उसकी मूवमेंट से, यानी बॉडी की ग्रोथ से, वो एक्टिव है, अच्छा चल रहा है, अच्छा खा रहा है, वो बीमार नहीं पड़ रहा, यानी आपने एक मेंटेन करके रखना है पूरा diet chart को। अगर आप ऊपर नीचे करोगे तो बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी। तो गाइस स्पेशली इस ब्रीड के अंदर आपको अपने डॉग को ऑनियन नहीं देना है, ऑनियन से आप अपने डॉग को बचाओ। और कोई भी चॉकलेट नहीं देनी है, कोई भी स्वीट मटेरियल नहीं देना है, बिकॉज गाइज कार्निवोर्स हैं और गाइज जैसे कि जर्मन शेफर्ड भी था, इनको हम अब गाइज आप माइंड में सोच रहे होगे कि आपने हमें चपाती के बारे में नहीं बताया। तो गाइज अब जो चपाती है ना वो एक बेसिक है, हम उसे दे ही देते हैं। तो चपाती को आप गाइस कैसे दो वो आपको मैं तरीका बता रहा हूँ। अगर आपका डॉग अडल्ट है तब आप दो चपाती दे सकते हो, लेकिन चिकन के अंदर मिक्स करके अच्छे से। अगर आप ये चीज़ फॉलो करोगे तो आपका डॉग ज़रूर एक हेल्दी हो जाएगा और अच्छा उसकी बोन डेवलप हो जाएंगी। तो गाइस ये आज की छोटी सी एक वीडियो थी जिसके अंदर हमने आपको बताया है कि साइबेरियन हस्की के डाइट प्लान के बारे में। अगर गाइस मुझसे कोई भी पॉइंट छूट गया है तब आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर मैसेजेस कीजिए, आपके क्वेश्चन पुट कीजिए, आपको रिप्लाई दिया जाएगा। तो गाइस आगे चल के हम और भी डॉग ब्रीड्स के बारे में आपको diet chart बताएंगे, डाइट प्लान बताएंगे। और गाइज़ हमारे चैनल को आप ऐसे ही प्यार देते रहिए और गाइज़ हमारे चैनल को आप शेयर ज़रूर करें, बिकॉज गाइज़ आप हमारे चैनल को शेयर करोगे वो आगे वाले बंदे दो और दो बंदों को और भेजेंगे, जिससे उनकी हेल्प हो सकेगी और जिससे हमारा भी बेनिफिट होगा। So guys thank you so much for watching this and please do like, subscribe and comment. Thank you so much.